नमस्कार शिक्षार्थियों, मुक्त बेसिक शिक्षा प्रौढ़ स्तर क Hindi विषय के इस कार्यक्रम में मैं आप सभी शिक्षार्थियों का स्वागत करता हूं। सरकार ने अशिक्षा को दूर करने के लिए शिक्षा का अधिकार नाम से कानून बनाया है। यह कानून पूरे देश में लागू है। सरकार की कोशिश है कि देश में अब कोई भी गरीब बच्चा गरीबी के कारण अशिक्षित न रहे। यह कानून हर बच्चे को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा की गारंटी देता है। इसी संदर्भ में हम अपना चतुर्थ अध्याय, जिसका शीर्षक है सब पढ़ें आगे बढ़ें, पाठ चार, नाटक के माध्यम से अध्ययन को प्रारंभ करते हैं। इस पाठ से हम सीखेंगे शिक्षा के अधिकार संबंधी नियम, मुफ्त शिक्षा के मापदंड, अंग्रेजी माध्यम के निजी स्कूलों में गरीब परिवार के बच्चों के दाखिले की सुविधा, बिना मान्यता वाले स्कूलों के बारे में कानून, पिछड़ी जाति तथा गरीबी की रेखा से नीचे के बच्चों को स्कूलों में दी जाने वाली सुविधाएं, ड, ड़, ढ, ढ वर्णों की पहचान तथा उनके प्रयोग में अंतर को। आइए पाठ को प्रारंभ करते हैं। डंबर सिंह, मास्टर जी और प्रधान जी को मेरी राम राम। आइए बैठिए। आज आप हमारे मोहल्ले में कैसे घूम रहे हैं? प्रधान जी, डंबर सिंह, सरकार ने हमको जिम्मेदारी दी है कि हमारे गांव के सभी बच्चे स्कूल जाएं। लड़के तथा लड़की दोनों ही स्कूल नहीं जाते हैं, क्या बात है? डंबर सिंह, प्रधान जी मैं बच्चों को नहीं पढ़ा सकता, मेरे पास पैसे नहीं हैं। प्रधान जी, डंबर सिंह, बेढंगी बात मत कर, अब पैसे की बात ही नहीं है। सरकार ने एक नया कानून बनाया है जिसमें छः साल से चौदह साल तक के सभी बच्चों को आठवीं कक्षा तक की शिक्षा मुफ्त दी जाती है। अब आपको ना तो फीस देनी है ना ही ड्रेस बनवानी है, इन सब का खर्च सरकार उठाएगी। इतना ही नहीं, किताबें, कॉपियां व बस्ते के साथ साथ दोपहर का खाना भी अब मुफ्त में मिलेगा। डंबर सिंह, मास्टर जी मैंने सुना है कि जन्म प्रमाण पत्र के बिना स्कूल में दाखिला ही नहीं होता। मेरे पास तो किसी भी बच्चे का जन्म प्रमाण पत्र नहीं है। मास्टर जी घबराइए नहीं, आपको जन्म का प्रमाण पत्र देने की जरूरत नहीं है, आप सीधे जाकर नाम लिखवा सकते हैं।
मंगलू, डंबर सिंह का भाई, मास्टर जी क्या हमारे बच्चे अंग्रेजी माध्यम के प्राइवेट स्कूलों में भी पढ़ सकते हैं? मास्टर जी, क्यों नहीं, परंतु एक बात जानना बहुत ज़रूरी है। अब सरकार ऐसे स्कूलों को बंद करवा रही है जो मान्यता प्राप्त नहीं हैं। ऐसे स्कूल चलाने वालों पर अब एक लाख रुपए तक का जुर्माना हो सकता है। इसके बाद भी अगर स्कूल चलते हैं तो दस हजार रुपये रोज जुर्माना देना होगा। अब सभी मान्यता प्राप्त निजी स्कूलों, नवोदय व केंद्रीय विद्यालयों, सैनिक स्कूलों में एक चौथाई गरीब लोगों के बच्चों का दाखिला करना अनिवार्य है। मंगलू, मास्टर जी सुना है वहाँ चंदा लेते हैं, दाखिले से पहले इम्तिहान लेते हैं, माँ बाप का भी इंटरव्यू लेते हैं। मास्टर जी, मंगलू तुमने ठीक सुना है, पर अब ऐसा नहीं होता। अगर कोई स्कूल पिछड़े वर्ग के बच्चों को किसी भी बहाने से दाखिला नहीं देगा तो उस पर पच्चीस हजार रुपये जुर्माना होगा। अगर वह गलती दोहराएगा तो उस पर पचास हजार रुपये का जुर्माना होगा। फिर भी नहीं माना तो उसकी मान्यता ही रद्द कर दी जाएगी। मंगलू, मास्टर जी वहाँ तो बड़े-बड़े लोगों के बच्चे पढ़ते हैं, क्या हमारे बच्चों को अपने साथ कोई बैठने देगा? मास्टर जी, मंगलू बेफिक्र हो जाओ, अब डरने की बात नहीं है। आपके बच्चों को सभी बच्चों के साथ बिठाना पड़ेगा, सबकी पढ़ाई साथ बैठ कर ही होगी। मंगलू, मास्टर जी शिक्षा के अधिकार का यह नया कानून तो बहुत अच्छा है, हमें इसके तौर तरीके की जानकारी ही नहीं थी। अब तो मैं पूरे मोहल्ले में ढिंढोरा पीट दूंगा, सभी बच्चे पढ़ सकें इसके लिए उन्हें स्कूल भिजवाने की पूरी कोशिश करूंगा। प्रिय शिक्षार्थियों, आशा करता हूं आपको ये नाटक पसंद आया होगा। आइए अब जानते हैं ड और ड़ के पहचान और इनके प्रयोग में अंतर। इस पाठ में ड्रेस, डंबर शब्द आए हैं, इनमें ड वर्ण का प्रयोग हुआ है। इसी तरह पाठ में लड़का, लड़की, पिछड़े, बड़े आदि शब्द आए हैं। इन शब्दों में ड़ वर्ण का प्रयोग हुआ है। आप देख रहे हैं कि ड वर्ण के नीचे जब बिंदी लग जाती है तो उसकी आवाज़ बदल जाती है। ध्यान दें, ड किसी शब्द के शुरू में, बीच में या अंत में आ सकता है, परंतु ड़ किसी शब्द के शुरू में नहीं आता। यह शब्द के बीच और अंत में ही आता है। ड और ड़ वाले कुछ और शब्द नीचे दिए जा रहे हैं, इन्हें पढ़िए और इनके अंतर को समझिए।
ड वर्ण से निर्मित कुछ शब्द: डमरू, डलिया, डाल, डॉक्टर, हड्डी, डगमग, डाकघर, डकार। ड़ वर्ण से निर्मित कुछ शब्द: हड़बड़ी, हावड़ा, लड़ाई, पेड़, उजाड़, मकड़ी, गाड़ी। ढ और ढ़ की पहचान और इनके प्रयोग में अंतर को देखते हैं। इस पाठ में ढिंढोरा शब्द आया है। इस शब्द में ढ वर्ण का प्रयोग हुआ है। इसी तरह पाठ में पढ़, पढ़ाई शब्द आए हैं। इनमें ढ़ वर्ण का प्रयोग हुआ है। आप देख रहे हैं कि जब ढ वर्ण के नीचे बिंदी लग जाती है तो उसकी ध्वनि में परिवर्तन देखी जा सकती है। ढ और ढ वाले कुछ और शब्द नीचे दिए जा रहे हैं, इन्हें पढ़िए और इनके अंतर को समझिए। ढ वर्ण से निर्मित कुछ शब्द: ढकना, ढंग, ढपली, ढिबरी, ढोलक, गड्ढा, बुढ़ा। ढ़ वर्ण से निर्मित कुछ शब्द: चढ़ाई, कढ़ाई, बाढ़, बढ़ई, आषाढ़, अनपढ़, अलीगढ़। ध्यान दें, ढ़ का किसी शब्द के शुरू में प्रयोग नहीं होता। प्रिय शिक्षार्थियों, आज आपने पढ़ा Sab Padhe Aage Badhe नामक नाटक और उसमें वर्णित भावों को, और साथ ही साथ ड, ड़, ढ, ढ़ मात्राओं में अंतर। आइए कार्यक्रम को समाप्त करते हैं इसी उम्मीद के साथ कि आपने इस अध्याय को सरलतापूर्वक समझा होगा। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।